जैहिन कैसे हैं आप सभी होप करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे शेफ होंगे वस्तु रचित होंगे तो आज हम इस वीडियो में बात करने वारे हैं थर्ड वेब आप्था कोविड-19 यानि कि कोरोना वाइरस की तीसरी लहर के बारे में third wave of COVID-19 तीसरी लहर के बारे में चुकि कि तीसरी लहर कितनी खतरनाक होगी क्या तीसरी लहर में बहुत मोते होने वाली है कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं कि तीसरी लहर में एक घंटे पर मोत होगी या तीसरी लहर कब आएगी दूसरी लहर कब समात होगी यह मात करता है कि दूसरी लहर कब समाप्थ होगी तो जो दूसरी लहर का पीक यानि कि सबसे ज़्यादा केस निकलने वाले हैं यह लगभभग 15 से 20 मई के बीच में निकलेंगे इसके बाद जो है दूसरी लहर की लगभग डाउनिंग स्टार्ट हो जाएगी देरे देरे दू जाएगी तब तीनों मिक्स करके वहां पर कोरोना पॉजिटिव पाए जाएगे बाद समझ में आ रहे हैं लेकिन यह खत्म के खरार पर हो जाएगी अब आपका जो तीसरी लहर चालो होगी वह लगभग सित अक्टूबर से लेकर अक्टूबर नॉम्बर अक्टूबर से नॉमबर में स्टार्ट आपकी हो जाएगी तीसरी लहर में क्या होगा क्या कि जो कह रहे हैं कि घंटे पर लासी बिछा दिया जाएगे घंटे पर लोग मनेंगे ऐसा कुछ नहीं होने वाला वहां पर कारण जानते हैं कि तब तक जो है लगभग 20 परसंट आदमी कोविड पॉजिटिव हो चुके होईंगे वहां पर आदनी होंगे जो कोरोना को हरा कर जंग जीत चुके होंगे पंदजन परसंट बच्चे वहां पर होंगे कितने पंदररा परसंट बच्चे होंगे जो कुरोना जिसका कुछ नहीं विगाड बच्चो रही कोकी जितनी टेज सोहां पर को में जाएगा उनकी फ्मेंटी इस डवल अफΑूगी और को हरा देगी बच्चों में कोई सेじ न कर और अक्टूबर के बीच में लगवक 90 दिन मई जून जुलाई अगस्ट सितंबर अक्टूबर अरे 90 क्या 120 दिन बीच जाएंगे इसका तीका करण अपना पूर्ण प्रभाव दिखा चुका होगा मजब दिखा चुका होगा उसमें वहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक कोई नहीं होगा कि इनका कुछ नहीं कर पाएगा मजब इन 75 परसंट में से एक भी जान नहीं जाने वाली है यह बात सुन जंगा इन 75% में से एक भी जान नहीं जाएगी, एक की भी मौत नहीं होगी वहाँ पर, बास समझें, आप बचे यहाँ पर 25% लोग, तो इस 25% लोगों में अभी बात करते हैं, कि अगर अक्टूबर नॉम्बर में थर्डवेव आयागी भीमाल लीजिए, तो क्या एक साथ 25% यहाँ पर COVID positive हो जाएंगे, ऐसा नहीं होने वाला है, वहाँ पर तब तक vaccination सब तेज होगा, हमारे पास oxygen cylinder ज्यादा तेज से develop होंगे, और सबसे ज्यादा काम करने वाला है, DRDO का, जो 2DG vaccine है, 2DG, 2DG glucose, 2DG glucose, यह सबसे ज्यादा वहाँ पर काम करेगी, जब भाई, अक्टूबर से नॉंबर में हमारे पास ग्लूप को oxygen के chain हो जाएगी, बेंटी लेटर हो जाएंगे, बेर्स बहुत सारे अवेलबर हो जाएंगे, और अगर बात करेंगे, वहाँ पर लोग जागरूख हो जाएंगे, कोरोना से पूर्ण रूप से सभी जानकारी सभी के पास होगी, और vaccination ज अगर आपकी जो कोशिका है, वो किसी भी प्रकार से अगर उसमें कोई दिक्कत है या infected है, जो भी कोशिका आपकी infected है, उस कोशिका का या glucose जो है, मतलब खाना पानी बंद करवा देता है, जिससे क्या होगी, वह कोशिका की मर जाएगी, और जो खराब कोशिका अगर मर गई अच्छी कोशिका बचेंगी, और जब एक कोशिका कम होती है, तो हमारी बाड़ी तुरूंट दूसरी कोशिका उसके अस्थान पर बनाती है, नहीं तो आदमी मर जाए, तो एक खराब कोशिका मर जिसके करण होगा क्या कि आपको जो समस्या आती थी सांस लेने में ये अब तो नहीं आएगी दिलकूर डिफिनिट है, इसे आदमी की मृत्तियू रेट में लगभग अगर कोरोना पॉस्टिव होंगे भी तो लगभग 80-85% आदमी ठीक कर लिये जाएंगे तीसरी लहर में, 80-85% आदमी ठीक कर लिये जाएंगे, नहीं मरेंगे, बचे कितने आपके, 15-20% यहीं लोग वहां पर मरेंगे, बनलब इस 25% का 80-85% आदमी ठीक हो जाएंगे, और 15-20% लोग ही वहां पर मरेंगे, चुकि DRDO की बैक्सिन सबसेदा सरदार हैं, सबसेदा काम जीर हैं वहां पर, बहां समझ में आई, और और भी बैक्सिनेशन वहां पर अबेलबर हो ज में दो दिन लग जाते थे, तब तक जो कुरोना पॉजिटिव बैक्ते हैं आराम से घूम रहा होता था, कुरोना बांट रहा होता था, लीजिए भाई, कुरोना लीजिए, लेकर अब क्या है, कि DRDO ने एक साफ्ट बीना डेवलप किया है, आत्मन, जिससे कुरोना की रिप पॉजिटिव हैं, दस मिनट के अंदर रिपोट दे जाएगी कुरोना पॉजिटिव हैं या नगेटिव हैं, तो इन सब के बारे में कि DRC बढ़ियां थी, आत्मन बढ़ियां, क्यूबी बढ़ियां है, इन सब के बारे में आगे की वीडियों बनाएंगे, कैसे जांच की जाती है, क्या होता है, विकिन फिरहाल के रिए तब जाच करना कितना जल्दी जांच हो जाएगी, कोरोना पॉजिटिव नगेटिव अलग कर जल्दी कर ले जाएंगे, इस बात पर विचार के जिए, कि जो कुरोना पॉलिटिव होंगे, दूसरों को को नहीं बात है, तो वहां पर और तीसरी बात ही हाँ पर और है, कि जाच हम जानते हैं, आपने पहला सिग्ड़ अपना इसे किया, B точre, दूबारा करने को कहा है, PS, E, N, S, H आप से दस बार signature करें तो पहले signature में और last signature में आप जरूर कुछ नो कुछ हंतर पाएंगे बिलुकुछ फिक्स है क्या आपका बेटा आप ही कि जैसा होता है नहीं होता है तो कारण इसमें जानते हैं क्या है इसका कारण होता है इसको कहते हैं NUTATION क्या बोलते हैं NUTATIO इसको बोलते हैं NUTATION मतलब आपकी जो मेट्रियल होता है वह सेम नहीं होता है कुछ इसमीं क्वाल्टी कम होती है बढ़ती है तो इसके कारण जाहें डबलु ने बताया है कि जो अब कोरोना मतलब जो थड़ वेब आएगा उसमें कुरोना कुद को मार सचे वह आफ़ा है तो विल्ऒना की सिस्तन से बैढ़ा हैं यह अपस्टा आइक ही बात को ईसारा कर रहे हैं कि जो थड़ा वेब आएगी जो थड़ा वaffles ऑगा पाईगी वह कुछ नहीं कर पकाईगे बात समचे मतलौने बात पाएं अब कोई तो आफवाहें नहीं फैलाना है इस बात को फैलाईगे ताकि लोग जागरुखों आफवाहें कोई नहीं फैलाएं आदमियों मलब कोरोना पॉजितिव हो जाने से आदमी कोरोना से नहीं मरेगा जितने जादा वह अहदंक कमर जाएगा जिसे हाड़ फेर हो जाएगा उसका एक बार क्या हुआ कि एक गरीव किसां था जो चपर चारा था उपर चप में होता नहीं चपर और हाथ डाला नीची और सुसा अपने दस लिया यहां पर उन्हीं सुसा स्वाएट कोई खरवर उसका होता है नहीं गड़ गया होगा और हाथ निकाला और नहीं मरा बच गया अगर कोई यह चाथा साप ने काटा तो अब डर के मारे मर जाता है तो आप जो यह फैलाते हैं ना कि तीसरी लार एक गंते पर लोग मनेंगे कुछ लोग तो डर के मारे ही मर जाते हैं तो आप फाहे नहीं फैलाना है सभी को एक बार माहा जोड़ की गुजर्च करता हूं नहीं जांता ही सेला है इस वीडियो को जादा जादा सेर कीजिए इस्टेटर्स लगाइए ताकि यह जादा जादा जागरूप हूं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और जिसमें JEFF करूगा आतमन QBT-RT-PCR के बारे में मिलते हैं नेट वीडियों तो तक के लिए आप से इनको जह हैं